दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाएं दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट बॉलीवुद के मशहूर एक्टर आमिर खान की जल्थी अपनी आने वाली फिल्म ठाग्स ओफ हिंदोस्तान में नजर आएंगे आमिर अपनी हर फिल्म के लिए काफी मेहनत करते हैं और पूरा समय देते हैं टैनलिट एक्टिंग और हमेशा अच्छी फिल्मे बनाने की वजह से ही वहनक एवल भारत में बलकी दुनिया भर में मशहुर हैं उनके चाहने वालों की संख्या विदेशों में भी काफी है लेकिन कभी कभी कुछ फैंस ऐसे भी होते हैं जो अपने पंसदीदा स्टार के लिए ही उसीवत खड़ी कर देते हैं ऐसा ही एक वाक्या आमिर खान के साथ हुआ यह वाक्या उस वक्त हुए जब आमिर का एक फीमेल फैन ने अपने चहिते एक्टर से मिलने पर आटोग्राफ और सेलफी की डिमांड के बजाए कुछ और डिमांड कर दी इस फीमेल फैन ने आमिर के सामने एक ऐसी डिमांड रख दी थी जिसे पूरा करना आमिर के बस की बात नहीं थी और वो उसकी बातों को सुनकर शर्मा गए दरसल इस बात का खुलासा आमिर बॉलिवुड ने एक टॉक शो के दौरान किया जहां वो अपनी पत्नी किरन राओ के साथ पहुँचे थे आमिर ने टॉक शो के दौरान बताया कि जब कोई मुझे पसंद करता है तो मुझे ये बात जानकर काफी खुशी मिलती है इसके बाद शो के होस्ट ने आमिर से किसी फैंस की कोई ऐसी बताने के लिए कहा जो वाकई में अजीब हो और जिसे सुनकर वो शर्मा गए हों शो के होस्ट के इस सवाल का जवाब देते हुए आमिर ने कहा मुझे साफ बोलने वाले लोग पसंद है मुझे याद है एक लड़की में मुझे सीधे आकर कहा था में तुम्हारे साथ सोना चाहती हूँ आमिर के मुन से इतना सुंते ही उनकी पत्मी किरण राव ने उनसे तुमत कहा कि ये बात तुमने मुझे की नहीं बताई हाला कि आमिर ने अपनी पत्मी से कहा कि मैंने ये बात तुम्हें पहले बताई थी दोस्तों अगर आपको हमारी ये खबर अच्छी लगे तो कमेंट करके बताएं और लाइक और शेयर जरूर कीजिए